हेलो स्टूडेंट्स, हमारा चल रहा था चैप्टर थ्री यानी कि फाइलम प्लांटी पादप जगत, जिसमें हम पादप के बारे में पढ़ रहे थे कि पादप को कितने वर्ग में डिवाइड किया गया। तो पादप को हमने पढ़ा था कि पाँच वर्ग में डिवाइड किया गया, थैलोफाइटा यानी कि शैवाल्स, ब्रायोफाइटा, टेरिडोफाइटा, अनावृतबीजी और आवृतबीजी। उसके बाद हमने इसके बारे में जाना कि हम कैसे पहचान करेंगे कौन सा हमारे शैवाल है, कौन से हमारे ब्रायोफाइट्स है, कौन से टेरिडोफाइट्स है, कौन से हमारे जिम्नोस्पर्म्स है और कौन से हमारे एंजियोस्पर्म्स है। फिर उसके बाद हमने फर्स्ट अपना लिया थैलोफाइटा शैवाल, जिसके हमने लक्षण के बारे में जाना, संरचना के बारे में जाना उसकी, कि उसके लक्षण क्या क्या होते हैं, कि क्लोरोफिल पाया जाता है इसलिए स्वपोषी होते हैं, इनमें संवहन ऊतक नहीं पाया जाता क्योंकि इनमें कोशिकांग नहीं होते, इनमें जनन कैसे होता है। और फिर उसके बाद हमने जाना है कि इनकी संरचना कैसी होती है, कि इनकी संरचना के बारे में हमने जाना था कि वो होती है एक कोशिकीय और बहुकोशिकीय। तो एक कोशिकीय में हमने मोटाइल के बारे में पढ़ा और नॉन मोटाइल के बारे में पढ़ा। अब जानते कि जो शैवाल्स होते हैं उनमें जनन कैसे होता है। तो इनमें जनन जो होता है वो तीन प्रकार से होता है। जनन जो होता है तीन प्रकार से होता है, फर्स्ट वर्धी जनन, सेकंड अलैंगिक जनन, तीसरा लैंगिक जनन। लेकिन आपको ये तो पता ही है, मैं कई बार आपको पढ़ा चुकी हूँ पिछले टॉपिक्स में कि वर्धी जनन क्या होता है, लैंगिक जनन क्या होता है और अलैंगिक जनन क्या होता है, यानी कि पादप में जो जनन होता है इसमें किस तरीके से जनन होता है। तो इसके बारे में बात करते हैं फिर एक बार रिपीट में कि वर्धी जनन होता क्या है। वैसे जहाँ तक मुझे पता है कि आपको याद ही होगा कि वर्धी जनन क्या होता है। तो वर्धी जनन में क्या होता है कि इसमें एक ही जनक की आवश्यकता होती है और एक ही जनक क्या करता है, वो अपनी बॉडी का विखंडन करता है, विखंडन करके वो नए प्लांट्स या फिर नई सेल्स बना लेता है। तो यही यहाँ पे वर्धी जनन में कि एक जनक की आवश्यकता होती है और वो जो वर्धी जनन है शैवाल में वो विखंडन द्वारा होता है। यानी कि ये इंपॉर्टेंट है, ये पूछा जाता है कि वर्धी जनन में जो सॉरी थैलोफाइटा में जो जनन होता है वर्धी जनन वो किस प्रकार से होता है, तो ये विखंडन द्वारा होता है। अब बात करते हैं अलैंगिक जनन। अलैंगिक जनन जो होता है इसमें बीजाणु द्वारा होता है, यानी कि स्पोर्स द्वारा। चल और अचल दोनों प्रकार के बीजाणु होते हैं, ये भी हमने पहले ही पढ़ चुके हैं कि एक चल होता है एक अचल होता है, यानी कि दो प्रकार के बीजाणु होते हैं। स्पोर्स जो होते हैं हमारे, चल जो होते हैं वो गति करने में सक्षम होते हैं और अचल जो होते हैं वो गति करने में सक्षम नहीं होते। अब बात करते हैं लैंगिक जनन की। लैंगिक जनन किस तरीके से होता है, तो लैंगिक जनन होता है तीन तरीके से, समयुग्मकी होमोगेमस, विषमयुग्मकी हेट्रोगेमस और अंडयुग्मकी ऊगेमस टाइप। अब जानते हैं वर्धी जनन के बारे में डिटेल में कि वर्धी जनन क्या है। तो जो शैवाल होते हैं, शैवालों में जो ये जनन होता है साधारण विधि द्वारा होता है, यानी कि साधारण विधि द्वारा, यानी कोई भी प्लांट होगा, कोई प्लांट अपने आप को क्या करेगा, वो दो टुकड़ों में डिवाइड कर लेगा, दो टुकड़ों में डिवाइड करके क्या करेगा, उसका युग्मनज बन जाएगा, युग्मनज बनने के बाद उसका भ्रूण तैयार हो जाएगा, यानी कि नए प्लांट का उसमें निर्माण हो जाएगा विखंडन द्वारा। तो शैवालों में जनन साधारण विधि द्वारा होता है। इसमें जो पौधा होता है वो छोटे-छोटे टुकड़ों में विभक्त हो जाता है, यानी कि अपनी बड्स निकाल लेगा एक तरीके से अलग-अलग सेपरेटली। देन वो डिवाइड हो जाएगा, फिर वो अपना युग्मनज तैयार करेगा, युग्मनज के बाद वो अपना भ्रूण बना लेगा। और फिर उसके बाद क्या होता है, प्रत्येक टुकड़ा बाद में एक नए पौधे को जन्म देता है। अब आती है अलैंगिक जनन की बात की अलैंगिक जनन क्या होता है, यह भी निम्न विधियों द्वारा यानी कि चल बीजाणु द्वारा होगा और अचल बीजाणु द्वारा होगा। अब बात करते हैं चल बीजाणु यानी कि बाई जू स्पोर द्वारा। इसमें क्या होता है कि इस प्रकार के जनन में अनुकूल वातावरण में क्या होता है कि अनुकूल वातावरण में जो यूलोथ्रिक्स होता है, यूलोथ्रिक्स होता है बीजाणु जो गति कर सकते हैं, यूलोथ्रिक्स और बहुपक्षाभिकीय सीलिया यानी कि जो चल बीजाणु होते हैं बाई जू स्पोर्स जो जनन होता है वो एक तो होता है फ्लैजिला द्वारा, फ्लैजिला यानी कि इस टाइप से, और सीलिया होते हैं इस तरीके से। हम बैक्टीरिया में पढ़ रहे थे सीलिया कि उसमें जो मूवमेंट हो रहा था वो सीलिया द्वारा हो रहा था। तो सीलिया होते हैं इस तरीके से छोटी छोटी कशाभिकाएँ निकली हुई होती हैं उसमें, ये होता है सीलिया द्वारा। तो जो चल बीजाणु जनन होता है वो होता है यूलोथ्रिक्स में इस फ्लैजिला द्वारा और बहुपक्षाभिकीय ओडोगोनियम में सीलिया द्वारा। अब जो चल बीजाणु का निर्माण होता है वो चल बीजाणु धानी में होता है, जू स्पोरेंजियम में होता है। अब चल बीजाणु धानी क्या करती है, वो फटने पर चल बीजाणु में नए पौधे को जन्म देती है। पहले भी हम बात कर चुके हैं एक बार कि जो बीजाणु बनता है वो बीजाणु धानी में बनता है और बीजाणु धानी फटने पर नए बीजाणु का निर्माण करती है, सॉरी नए पौधे का निर्माण कर लेती है। अब आता है अचल बीजाणु द्वारा यानी कि बाई स्पो बाई एप्लेनोस्पोर्स। एप्लेनोस्पोर्स क्या होते हैं कि जब प्रतिकूल परिस्थितियों में जो कोशिकाएं होती हैं उनका जीव द्रव्य जो होता है वो कोशिका भित्ति से अलग हो जाता है। यानी कि प्रतिकूल परिस्थिति देखेगा पहले वो, उसमें कोशिकाओं के अंदर जो जीव द्रव्य होगा वो कोशिकाओं से सेपरेट हो जाएगा, सेपरेट होकर वो अचल बीजाणु बनाएगा। अचल बीजाणु बनाने के बाद क्या करेगा, ये जो ये जो जनन होता है अचल बीजाणु द्वारा, इसमें कशाभिका नहीं होती। ये जो कोशिका भित्ति होती है पतली होती है बहुत ज़्यादा, और अनुकूल वातावरण में प्रत्येक अचल बीजाणु द्वारा एक नए पौधे का ये निर्माण कर लेती है। इसका एग्जाम्पल है क्लोरेला, यानी कि क्लोरेला इसका एग्जाम्पल। अब होता है इसमें थर्ड जो होता है वो एंडोस्पोर द्वारा होता है। एंडोस्पोर में क्या होता है कि बहुत सी जो नीलहरी शैवाल होती हैं ये क्या करती हैं, मातृ कोशिका के अंदर पतली भित्ति वाले बहुत से बीजाणु बना लेती हैं, जिन्हें कहते हैं एंडोस्पोर। यानी कि जो नीलहरी शैवाल होती है वो मातृ कोशिका के अंदर क्या करेगी, वो एक बहुत पतली से बीजाणु बना लेगी जिसको एंडोस्पोर कहते हैं। और ये एंडोस्पोर क्या करते हैं, प्रतिकूल परिस्थिति देखते हैं और उसके अनुकूल फिर ये नए पौधे को जन्म दे देते हैं। अब आती है बात लैंगिक जनन की कि लैंगिक जनन क्या होता है। लैंगिक जनन इसमें बहुत ज़्यादा इंपॉर्टेंट है क्योंकि तीन टाइप से हुआ है, समयुग्मकी, विषमयुग्मकी और अंडयुग्मकी। तो इसके बारे में बात करते हैं कि लैंगिक जनन में क्या होता है कि इसमें शैवाल जो होते हैं वो विशेष प्रकार के बीजाणु द्वारा यानी कि युग्मक द्वारा युग्मकों का निर्माण करते हैं। और युग्मक का निर्माण क्या होता है, युग्मक धानी में होता है। और वो फिर क्या करते हैं, वो उनके आकार संरचना और निम्न भागों को विभक्त किया जाता है। फिर उनके जो निम्न भाग और आकार संरचना वो उनको किस तरीके से विभक्त किया जाएगा, यानी कि समयुग समयुग्मकी टाइप से। समयुग्मकी में क्या है हमारा, इसमें क्या होता है कि इसमें हम पहले भी पहले भी एक बार दो हम जो सेकंड चैप्टर था हमारा उसमें हम बात कर चुके थे कि क्या होता है कि जो समयुग्मकी जनन होता है उसमें जो युग्मक होते हैं हमारे दोनों ही, एक नर युग्मक एक मादा युग्मक, ये क्या होते हैं, संरचना और आकृति में समान होते हैं। आकृति में यानी कि एन एन टाइप होते हैं, एन एन टाइप संरचना और आकृति में समान होंगे। दोनों क्या करेंगे, दोनों आपस में संयोजन करेंगे, आपस में संयोजन करके टू एन टाइप युग्मनज बना लेंगे और उससे नया पौधा तैयार हो जाएगा। तो अब इसमें क्या होता है, कुछ शैवाल में युग्मक बाह्य की बाह्य आकृति और परिमाप समान होते हैं और ऐसे युग्मकों को समयुग्मक कहते हैं। ये युग्मकों को क्या करते हैं, ये युग्मक जो होते हैं कशाभिकीय हो सकते हैं, जैसे कि क्लेमाइडोमोनास। जैसे कि डायग्राम में हमें दिख रहा है कि एक नर युग्मक एक मादा युग्मक आपस में इन्होंने संयोजन किया और टू एन युग्मनज बना लिया और युग्मनज बनाने के बाद ये नया पौधे का निर्माण कर लेंगे। अब क्या होता है कि इसकी खासियत होती है समयुग्मकी की शैवाल में कि इनमें कशाभिकीय हो भी सकते हैं और ये कशाभिकीय नहीं भी हो सकते। जो कशाभिकीय होते हैं उसका एग्जाम्पल क्लेमाइडोमोनास है और जो कशाभिकीय नहीं होते उसका एग्जाम्पल है स्पायरोगायरा। अब आता है विषमयुग्मकी। विषमयुग्मकी क्या होते हैं कि इसमें विषमयुग्मकी में हम पहले भी बात कर चुके हैं एक बार कि विषमयुग्मकी क्या होते हैं कि एक जो युग्मक होता है वो छोटा होता है और एक युग्मक इसमें बड़ा होता है, ये आपस में संयोजन करते हैं। तो इसके बारे में बात करते हैं कि कुछ शैवालों में युग्मक की बाह्य आकृति में समान, लेकिन बाह्य आकृति तो उनके समान हो गई, यानी कि देखो आकृति इसमें डायग्राम में मैंने दिखाया हुआ है कि इसमें आकृति तो समान है लेकिन आकार और परिमाप में क्या है, दोनों दोनों डिफरेंट है, एक छोटा है और एक बड़ा है। तो आकार व परिमाप में दोनों समान नहीं होते, इनमें से एक युग्मक बड़ा होता है जिसे दीर्घ युग्मक कहते हैं, यानी कि ये हो गया दीर्घ युग्मक, और एक युग्मक छोटा है जिसको जो सक्रिय होता है, यानी कि जो दीर्घ युग्मक है वो सक्रिय नहीं होता, ये असक्रिय होता है जो बड़ा वाला युग्मक है। लेकिन जो छोटा युग्मक है ये सक्रिय होता है, इसको बोलते हैं माइक्रोगैमेट या लघु युग्मक। इनमें क्या होता है कि जो दोनों युग्मक होते हैं इनमें कशाभिका पाई जाती हैं। कशाभिका के द्वारा क्या होता है, इनमें दोनों युग्मक के संयोजन करते हैं, संयोजन करके युग्मनज बनाते हैं और बाद में अर्धसूत्री विभाजन करके नए पौधे का निर्माण कर लेते हैं। इसका एग्जाम्पल है क्लेमाइडोमोनास। अब आप कंफ्यूज होंगे कि लैंगिक जनन में जब समयुग्मकी जनन हो रहा था तब भी क्लेमाइडोमोनास एग्जाम्पल था, और इसमें जिसमें कशाभिका नहीं भी बन रही थी और बन भी रही थी, इसमें कशाभिका बन रही है लेकिन फिर भी इसका एग्जाम्पल क्लेमाइडोमोनास है। तो क्लेमाइडोमोनास जो होता है वो अपनी परिस्थिति के हिसाब से, परिस्थिति का हिसाब देखेगा कि उसे समयुग्मकी जो जनन होता है उसमें उसको जनन करना है या फिर विषमयुग्मकी जनन में उसको जनन करना है। तो इसलिए बहुत सारे एग्जाम्पल ऐसे होते हैं जो सेम आ जाते हैं लेकिन उनमें जनन कई तरीके से हो सकता है। अब आता है अंडयुग्मकी। अंडयुग्मकी क्या होते हैं कि इसमें क्या होता है कि इसमें नर युग्मक छोटा होता है, द्विकशाभिकीय होता है, और मादा युग्मक जो होती है वो बड़ी होती है, मतलब एकशाभिकीय होती है, यानी कि वो मूवमेंट नहीं कर सकती, मूवमेंट भी नहीं कर सकती, उसमें कशाभिकाएँ भी नहीं होती, यानी कि फ्लैजिला उसमें उपस्थित नहीं होता। कशाभिका का मतलब फ्लैजिला उसमें उपस्थित नहीं होता। तो क्या करते हैं कि नर और मादा युग्मक संयोजन के बाद युग्मनज का निर्माण करते हैं। युग्मनज का निर्माण करने के बाद फिर वो क्या करेंगे, अपने नए पौधे का निर्माण करेंगे। इसका एग्जाम्पल है उडोगोनियम। जैसे कि डायग्राम में हमें दिखा हुआ है कि ये मादा युग्मक है हमारा अंडयुग्मकी। ये क्या है, इसमें फ्लैजिला नहीं है, फ्लैजिला नहीं है, ये सिंपल एक सिंपल एक युग्मक बना हुआ है, ये हमारा नर युग्मक है, ये क्या है, इसमें फ्लैजिला भी है और ये मूवमेंट कर सकता है, यानी कि ये इसमें चल होता है, ये इसमें अचल होता है, अचल बीजाणु होता है। तो ये होता है हमारा अंडयुग्मकी और इसका एग्जाम्पल है उडोगोनियम। अब नेक्स्ट टॉपिक में बात करेंगे हम शैवालों के वर्गीकरण के बारे में और इनका आर्थिक महत्व क्या है।